घूंघट में चांद होगा, आंचल में चांदनी, घूंघट में चांद होगा, आंचल में चांदनी, चुपके से देखेगी साजन को सजनी। छेरे की शहनाई मस्ती की रागनी, घूंघट में चांद होगा, आंचल में चांदनी। Hello friends, this is Vijay Rajput and welcome to Learner Eyes by VRP। मैं आपके लिए एक और शानदार जानदार ट्रिक लेकर आया हूं और ये है, आग न लगा दे दिल में तो फिर कहना, अगर मेरा यह वीडियो एक बार में न समझ में आए तो फिर कहना, आपको दीवाना बना देगा ये। वर्गमूल तथा घनमूल निकालना एकदम शॉर्ट में देखते ही निकालना है, perfect square root and cube root. तो आइए कैसे निकालते हैं, देखिए इसको आप देखिए। सबसे पहले हमें ना जब वर्गमूल निकालना हो तो दो को हम लोग लास्ट वाले को देखेंगे और उसका यूनिट डिजिट देखेंगे कि किसके वर्ग में पांच आते हैं। देखिए एक का करेंगे वर्ग, एक का स्क्वायर, एक गुने एक बराबर एक, दो का स्क्वायर अगर करिएगा तो कितना हो जाएगा ये आपका चार, तीन का स्क्वायर नौ, चार का सोलह, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, छः का छत्तीस, सात का स्क्वायर उनचास, आठ का स्क्वायर चौंसठ, नौ का स्क्वायर इक्यासी, दस का स्क्वायर सौ। आप केवल यूनिट डिजिट पर ही नजर रखेंगे कि किसके किसके स्क्वायर में यूनिट डिजिट क्या है। अब यहाँ पे देखिए इसका नियम क्या कहता है, सबसे पहले इस तरीके का वर्गमूल निकालने का कि आप लास्ट डिजिट में पांच देखिए किसका स्क्वायर में पांच आएगा, तो एक ही है जिसमें आता है, किसमें आएगा पांच। हमने यहाँ पे पांच लिख दिया और जो बच रहा है ना संख्या, इसके जस्ट पहले वाला वैसा संख्या लिखें जिसका पूरा वर्गमूल निकल जाता। जैसे बारह से पहले कौन है, नौ है, नौ का वर्गमूल निकल जाएगा, कितना निकल जाएगा, तीन निकल जाएगा। और नियम कहता है कि इससे एक बार ज्यादा गुना कीजिए तो कितना आ गया बारह, यही ना आ गया तीन चका। या आप सिंपल कीजिए, इसमें तो सोचना भी नहीं है आपको, यहाँ तो एक ही है, तो इसका जो वर्गमूल आएगा तीन आएगा, उसी को यहाँ पे बैठा देंगे तो वही मेरा क्या हो जाएगा, वर्गमूल हो जाएगा। कितना शानदार है। केवल आप लास्ट डिजिट को देखें किसके वर्ग में आ रहा है, तो पांच के, तो पांच लिख दिया। और इसके पहले वाला देखिए बारह से पहले कौन ऐसी संख्या है जिसका पूरा पूरा वर्गमूल निकलता हो, तो कौन किसका है, नौ का, तो नौ का तीन निकला, मैंने तीन बैठा दिया तो आ गया आपका कितना पैंतीस। इस तरीके से और क्वेश्चन रहता, मान लीजिए कि बयालीस पच्चीस रहता तो <coughs> इसका कैसे निकालते आप, दो में बांटिए, पच्चीस का कितना हो जाता, पाँच हो जाता। और इसका पहले वाला देखिए कौन ऐसी संख्या है जिसका पूरा पूरा वर्गमूल निकलता हो, तो छत्तीस है। छत्तीस का वर्गमूल कितना होता है, छः। यहाँ पे छः बैठा दिया, आपका निकल गया। कोई टाइम ले रहा है क्या? बिल्कुल आसान है। और अब हम लोग देखते हैं कुछ ऐसी संख्या जिसमें डायरेक्ट एक बार में नहीं निकलता हो, तब क्या करिएगा आप लोग। तो आइए देखिए अब इसको कैसे निकालेंगे। सबसे पहले दो भागों में बांटिए, चौबीस। आप देखिए लास्ट में यूनिट डिजिट इकाई अंक चार है ना, किसके किसके में चार आ रहा है देखिए, तो एक दो का स्क्वायर में आ रहा है चार, यानी एक हो जाएगा दो हमारा, और एक किस में आ रहा है चार देखिए तो और किसी में आ रहा है आठ में आ रहा है, तो एक आठ हो जाएगा। दो भाग में बांटा हमने। अब गौर कीजिए, हम इसके जस्ट पहले वाला ऐसी संख्या लेंगे जिसका पूरा पूरा वर्गमूल निकले। तो दस के पहले कौन संख्या है जिसका पूरा वर्गमूल निकलता, नौ है। नौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा, तीन। और इसका नियम कहता है कि आप एक बार ज्यादा करके गुना कर दें, जैसे तीन आया ना तो एक गुना कीजिए तो चार, यानी कितना आ गया आपका बारह। और यह संख्या देखिए, इससे यह बड़ा है कि छोटा है, इससे सॉरी आपका वर्गमूल जो आया ना उसको यहाँ पे बैठा दीजिए। जैसे नौ का वर्गमूल तीन तो दोनों में बैठा दिए। अब यहाँ पे देखिए वर्गमूल तीन था और एक ज्यादा बढ़ा है तो चार बारह, और यह संख्या इससे चेक कीजिए बड़ा है कि छोटा है, तो बारह से दस छोटा है ना, जब ये छोटका रहे तो छोटके वाला आंसर, तो छोटका कौन है, बत्तीस, यानी आंसर क्या हो गया बत्तीस। चुटकी बजाते बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे नवासी है, देखिए इसके यूनिट डिजिट पर कितना है नौ, नौ किसके किसके इकाई पर आता है, तीन का स्क्वायर कीजिएगा तो आ जाएगा, और किस पर आएगा, सात पर आएगा, तो तीन और सात लिख दीजिए आप यहाँ पे। अब अड़सठ से पहले आप ऐसा संख्या देखिए जिसका पूरा वर्गमूल निकले, तो अड़सठ से पहले कौन ऐसी संख्या है, चौंसठ, चौंसठ का वर्गमूल कितना होगा आठ, तो दोनों में आठ बैठा दीजिए, बैठा दिए। अब उसके बाद एक ज़्यादा बढ़ा के गुना कीजिए तो नौ अठे कितना हो गया बहत्तर। अब इसे यह चेक कीजिए बड़ा है कि छोटा है, तो यह छोटा है, है ना छोटा, जब छोटा रहे अभी कहे थे ना, इससे ये छोटा है तो छोटके आंसर होगा, और जब बड़ा रहेगा ना तो बड़के आंसर होगा। तो ध्यान रखिएगा, जब आपका छोटा रहेगा तो छोटा लिखेगा, और बड़ा रहेगा ना तो बड़ा लिखेगा। समझ में आया? एकदम दिमाग में घुसा देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अंत में कितना है, दो अंक के बाद देखिए चार है ना, लास्ट में चार कौन कौन में आएगा, दो में आएगा, और किस में आएगा, और किसी में आएगा, आठ में भी आ जाएगा। अब यहाँ पे गौर कीजिए, इससे पहले देखिए छियालीस से पहले कौन ऐसी संख्या है जिसका पूरा वर्गमूल निकलता हो, तो देख लीजिए अब कौन आएगा भाई, छत्तीस आ जाएगा। नहीं, छत्तीस का निकालेगा तो पूरा निकल जाएगा, और कोई है क्या, सात से उनचास हो जाएगा। छत्तीस का वर्गमूल छः आया, जो आया वर्गमूल दोनों में बैठा दीजिए, एगो बढ़ा के गुना कीजिए, छः में सात से गुना कीजिए तो क्या होगा बयालीस। अब बयालीस से उस देखिए तो बड़का है कि छोटका है, बड़का आ गया, तो बड़का आ गया, तो बड़का आ गया तो क्या करिएगा, बड़का वाला आंसर, यानी कितना आंसर होगा अड़सठ। आग लगा दिया ना दिमाग में, हाँ ऐसे लगाएगा। आइए एक और नया ट्रिक देखते हैं।
अब यहाँ पे देखिए लास्ट में छः है ना, छः में किस किस में आएगा देख लीजिए, चार में लास्ट में छः आएगा और चार में आ जाएगा, और किस में आएगा, छः अंत में छः में आएगा, तो छः में भी लिख दिए। अब बारह से पहले आप चेक कीजिए ना, जिसका पूरा वर्गमूल निकलता हो, तो नौ, नौ का वर्गमूल निकल गया तीन, तो दोनों में बैठा दिए। अब एगो बढ़ा के गुना कीजिए तो कितना गया बारह। अभी बारह से छोटा है कि बड़ा, हाँ, जब बराबर आ जाए ना, जब बराबर आ जाए तो बड़का वाला आंसर होगा छत्तीस। इक्कीस सौ सोलह का देखिए छः कौन कौन में आता है, तो अभी आप देखिए ना चार और छः में आता है। इक्कीस से पहले देखिए तो कौन ऐसी संख्या है जिसका पूरा वर्गमूल निकलता हो, सोलह है, तो सोलह का वर्गमूल कितना आएगा चार, एगो बढ़ा देंगे तो कितना होगा चार पचे बीस। आ ये बड़का है कि छोटका है, तो ये तो बड़का है इक्कीस, यहाँ बीस है या इक्कीस आएगा बड़का। अब वर्गमूल आया से यहाँ लिख दीजिएगा जो बड़का, तो ये बड़का है ना तो बड़का आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा छियालीस। अब इसका भी देखिए चार है तो चार कौन में आएगा, किसके गुना में चार आएगा, दो के और किसके आठ के। अब इससे पहले देखिएगा तो कौन होगा, सोलह होगा, नहीं, और सोलह का वर्गमूल निकालेगा तो क्या आएगा चार, तो दोनों में चार बैठा दे। तो देखिए यहाँ पे आपका चार आया ना, तो दोनों में चार बैठा दिए। अब एक एगो बढ़ा के गुना कीजिए पाँच से, तो चार पचे बीस। अभी देखिए तो बड़का है कि छोटका है, तो तेईस जो है इससे बड़ा है ना, तो बड़ा है तो बड़का वाला लीजिएगा, तो अड़तालीस हो जाएगा वर्गमूल। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें भी देखिए अंत में चार है ना, तो अंत में चार कौन कौन में आएगा, दो में आएगा और आठ में आएगा। और छियालीस से पहले आप छोटका लीजिए, कौन है संख्या होगा पूरा वर्गमूल निकलेगा छियालीस से पहले, तो छत्तीस होगा, छत्तीस, तो छत्तीस का वर्गमूल छः होगा, दोनों में छः बैठाइएगा, दोनों में कितना बैठाइएगा छः, तो बैठा दिए। आ एगो बढ़ा के गुना कीजिए तो सात छक बयालीस। अब बताइए ये बड़का है कि छोटका है, तो बड़का है, तो बड़के आंसर हो जाएगा, है ना। लाजवाब ट्रिक एकदम देख रहे हैं, आग लगा दिया ना, आग लगा के छोड़ेगा।
आग लगा।
तो देखिए परफेक्ट क्यूब रूट यानी पूर्ण घनमूल निकालना हो तब क्या करेंगे, तो इसको निकालने का जो तरीका ना उससे भी बिल्कुल आसान है, एकदम लगे रहिए। देखिए आपको झुका के रख देगा ये। इसमें वर्गमूल में दो हटाते थे ना, इसमें तीन हटाना दीजिए, हट गया। और देखिए यूनिट डिजिट सात है, किसके क्यूब में सात आते हैं आप सिंपल देख लीजिए, किसके यूनिट डिजिट पर सात आते हैं, तीन वाले पर, तो यहाँ पे मैंने तीन लिख दिया। और इसके पहले जस्ट पहले वाला वैसी संख्या बताइए जिसका पूरी पूरी क्यूब रूट निकल जाता हो, घनमूल निकल जाए। तो एक है, एक का अगर घनमूल निकालेगा तो कितना होगा एक, यानी यहाँ एक बैठा दिए तो तेरह आंसर। ये तो और आसान है। जैसे पाँच देखिए, तीन हटा के पाँच है, पाँच किस में आता होगा, देखिए पाँच पर आता है। और तीन से पहले देखिए तो कौन ऐसी संख्या है जिसका पूरा पूरा निकलता है क्यूब रूट, तो एक का निकलता है एक, यानी पंद्रह हो गया। इसका देखिए तीन हटा के नौ है, नौ किसका देखिए तो कौन से ऐसे है जिसका घनमूल निकालने पर जिसका अगर क्यूब कीजिएगा पावर तीन दीजिएगा तो नौ आएगा। देखिए इसमें किसमें आ रहा है नौ, नौ में आ रहा है तो नौ लिख दिए। और उनसठ से जस्ट पहले देखिए जिसका क्यूब हो, उनसठ से पहले देखिए, उनसठ से पहले कौन आएगा, चार दीजिएगा तो चौंसठ हो जाएगा, तीन दीजिएगा तो होगा, यानी यहाँ पे सत्ताईस का होगा इससे जस्ट पहले, यानी कितना हो जाएगा तीन, यानी कितना हो जाएगा इसका उनचालीस। ऐसे इसका देख लीजिए सात किस में आता है, इसमें चेक कर लीजिए सात किसमें आता है, तो तीन में आता है, तो तीन लिख दिए। और एक दो सौ पचास से पहले दो सौ पचास, इसमें देखिए दो सौ पचास, यहाँ तीन सौ तैंतालीस हो गया सात वाला में, उससे पहले कौन ऐसा घन है, तो छः वाला, यानी दो सौ, दो सौ सोलह का घन निकालेगा तो कितना आएगा छः, यानी कितना हो गया तिरसठ। तो देखिए देखते देखते बन गया ना। आप बिल्कुल आसानी से घनमूल बना सकते हैं। बस आप क्या करना है, एक बार फिर से बता दूं कि लास्ट डिजिट का देखिए किसके क्यूब में, किसका अगर हम क्यूब करते हैं, किसका अगर हम घन करते हैं तो लास्ट में नौ आता है, तो किसके लास्ट में नौ आ रहा है देखिए तो नौ के, तो मैं नौ लिख दिया। और जो यहाँ पे संख्या तीन छोड़ के उसका देखिए उसे जस्ट पहले कौन ऐसी संख्या है जिसका पूरा पूरा घन निकल जाए, तो उनसठ से पहले कौन है, अगर नहीं समझ में आ रहा तो ऐसा लिख के भी देखिए, ये चौंसठ, चार वाले पर चौंसठ हो जाएगा, उससे पहले सत्ताईस होगा, यानी तीन, यानी उनचालीस हो गया, तो है ना लाजवाब। अब हम लोग अगले क्लास में, इसी में सब नहीं दे देंगे हम, अगले क्लास में आपके लिए हम लेके आएंगे वैसी संख्या का वर्गमूल और घनमूल निकालना जिसका पूरा पूरा नहीं निकल पाता है, और जिसका पूरा पूरा नहीं निकल पाता है तो आप उसे पॉइंट में निकालते। तो हम लोग इसी से, इससे भी आसान तरीका से कैसे देखते ही दशमलव वाले का भी वर्गमूल और घनमूल आसानी से निकाल सकते हैं। तो जैसे बारह का अगर कह दे आपको वर्गमूल निकालने तो आप कंफ्यूज में थ्री पॉइंट समथिंग होगा, तो मैं सिखाऊंगा कि कैसे बिल्कुल शॉर्ट तरीके से आपको निकाल कर हम दिखाएंगे वर्गमूल और घनमूल जिसका पूरा पूरा वर्ग और पूरा पूरा घन संभव नहीं होता है। अगर आप न्यू सब्सक्राइबर है, नया सब्सक्राइबर है, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर जाके बटन को प्रेस कर दे और जितना ज़्यादा हो सके उतना मेरे, अ, चैनल को शेयर करें और इसे सभी को दिखाएं, बहुत फायदेमंद है। आप चुटकी बजाते ही क्वेश्चन को हल करेंगे। और मेरा कोटेशन था, आग न लगा दे दिल में तो फिर कहना क्या लगा कि नहीं। और इ-, इससे भी जानदार मैं ट्रिक लेकर आ रहा हूं अगले वीडियो में। तो thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत।